नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। loksabha chunav के दूसरे चरण में bihar में आज पांच संसदीय सीटों पर चुनाव हो रहे हैं। इसमें bhagalpur, banka, Purnia, Katihar और Kisanganj में सुबह सात बजे से मतदान की प्रक्रिया शुरू हुई है और पहले चार घंटे में मतदाताओं ने काफी जोरदार तरीके से अपना उत्साह दिखाया है। जी हां, मतदान को लेकर के चुनाव आयोग की ओर से सुबह ग्यारह बजे तक के जो आंकड़े जारी किए गए हैं उसके अनुसार bihar में मतदाताओं ने जोर शोर से तमाम जगहों पर मतदान केंद्रों पर आकर के अपने वो मतदान का प्रयोग किया है। और अगर हम वोट प्रतिशत की बात करें तो सर्वाधिक वोट जहां पड़े हैं उसमें Katihar लगातार सुबह से ही शीर्ष पर चल रहा है और सुबह ग्यारह बजे तक Katihar संसदीय सीट पर अट्ठाईस दशमलव नौ पाँच फीसदी मतदान हो चुका है। Katihar के बाद Purnia सीट पर चौबीस दशमलव छह दो फीसदी मतदान सुबह ग्यारह बजे तक हुए हैं। इसके अतिरिक्त Kisanganj की सीट पर इक्कीस दशमलव दो नौ फीसदी मतदान सुबह ग्यारह बजे तक हुए हैं। इसी तरीके से Bhagalpur की सीट पर उन्नीस दशमलव तीन एक फीसदी, जबकि banka की सीट पर अट्ठारह फीसदी मतदान सुबह ग्यारह बजे तक हुए हैं। दरअसल इन पांचों सीटों पर जो मुकाबला है उस मुकाबले में एक ओर जहां पांचों सीटों पर जदयू के कैंडिडेट हैं तो दूसरी ओर उनके मुख्य मुकाबले में तीन सीटों पर कांग्रेस के साथ में आमने सामने का मुकाबला है, जबकि दो सीटें ऐसी हैं जहां की मुकाबले में यह भी माना जा रहा है कि मुकाबला त्रिकोणीय है, जबकि banka की सीट पर राजद के प्रत्याशी जयनारायण प्रकाश नारायण यादव और जदयू प्रत्याशी गिरधारी यादव के बीच में आमने सामने का मुकाबला है। तो इन सब के बीच सुबह जब सात बजे से मतदान की प्रक्रिया शुरू हुई है, bihar में इन दिनों तेज गर्मी पड़ रही है, तापमान हर दिन चालीस बयालीस डिग्री तक पहुंच रहा है और इन सब के बीच गर्मी, लू और गर्म हवाओं के बीच मतदाता सुबह सुबह घर से निकले हैं और मतदान केंद्रों पर पहुंच करके उन्होंने अपने मताधिकार का प्रयोग करना शुरू किया है। तो ऐसे में सुबह ग्यारह बजे तक जो जो आंकड़े हैं वह काफी इस चीज की ओर संकेत दे रहे हैं कि दूसरे चरण के मतदान में मतदाताओं का काफी उत्साह देखा जा रहा है। जैसा कि पहले चरण के मतदान में जब जमुई, नवादा, गया और औरंगाबाद में चुनाव हुए थे तो वहां मतदान प्रतिशत काफी कम रहा था और यह एक प्रकार की बड़ी चिंता वाले विषय थे। तो उसके मुकाबले दूसरे चरण के चुनाव में जो मतदान प्रतिशत है वह जहां सुबह ग्यारह, अगर हम बात करें दो चरणों में कि सुबह नौ बजे तक क्या स्थिति थी, तो सुबह नौ बजे तक Katihar में तेरह दशमलव सात पांच फीसदी मतदान हुआ था, जो कि ग्यारह बजते बजते बढ़ करके अट्ठाईस दशमलव नौ पांच फीसदी मतदान हो गया। यानी कि पहले चार घंटों में Katihar में अट्ठाईस फीसदी से ज्यादा मतदाताओं ने मतदान किया। इसी तरीके से अगर हम बात करें Purnia सीट की, तो Purnia सीट जो कि त्रिकोणीय मुकाबले में बना हुआ है और यहां पर एक और निर्दलीय प्रत्याशी pappu yadav हैं तो उनके मुकाबले जदयू के संतोष कुशवाहा और राजद की bima bharti मुकाबले में हैं। तो Purnia सीट पर सुबह नौ बजे तक नौ दशमलव तीन छह फीसदी मतदान हुआ था, जो सुबह के 11 बजे तक तेजी से काफी और मतदान बढ़ा है और मतदान का प्रतिशत यहाँ चौबीस दशमलव छह दो फीसदी सुबह के 11 बजे तक हो चुके हैं। Purnia सीट के बाद अगर हम बात करें Kishanganj सीट की, तो Kishanganj सीट पर सुबह मतदान की प्रक्रिया कुछ धीमी रही थी। सुबह के जो 9 बजे तक के मतदान हुए थे उस दौरान सात दशमलव पाँच नौ फीसदी मतदान ही Kishanganj में रिकॉर्ड किया गया था, लेकिन अगले दो घंटों में यानी कि 9 से 11 बजे के बीच में Kishanganj में मतदाताओं की लंबी कतारें मतदान केंद्रों पर देखने को मिली और इसका नतीजा है कि सुबह 11 बजे तक Kishanganj में इक्कीस दशमलव दो नौ फीसदी मतदान हो चुका है। वहीं Bhagalpur सीट, जहां की कांग्रेस ने ajit sharma को और जदयू ने अजय मंडल को उम्मीदवार बनाया है और इस सीट पर एक रोचक मुकाबले की उम्मीद मानी जा रही है, तो उस Bhagalpur सीट पर सुबह 9 बजे तक जहां 9 फीसदी मतदान हुआ था, वहीं अगले दो घंटे यानी कि 9 से 11 बजे के बीच में मतदान का प्रतिशत 10 फीसदी से ज्यादा रहा और कुल मतदान सुबह 11 बजे तक उन्नीस दशमलव तीन एक फीसदी हो चुका है। और इन सबके बीच जो banka की सीट है, banka सीट पर सुबह के 9 बजे तक साढ़े नौ फीसदी मतदान हुए थे और अगले दो घंटों में भी मतदान की स्थिति करीब करीब वही बनी हुई है और सुबह 11 बजे तक यहां मतदान का प्रतिशत 18 फीसदी तक पहुंच चुका है। तो हम आपको ये बताकर छोड़े जा रहे हैं कि Katihar में सुबह 11 बजे तक अट्ठाईस दशमलव नौ पाँच फीसदी, Kishanganj में इक्कीस दशमलव दो नौ फीसदी, Bhagalpur में उन्नीस दशमलव तीन एक फीसदी, Purnia में चौबीस दशमलव छह दो फीसदी और banka में अट्ठारह फीसदी मतदान सुबह 11 बजे तक हुआ है। हम आपको और तमाम अपडेट्स बताएंगे, बने रहे news4Nation के साथ।